आपको बता दें, जहां एक और जिले में पुलिस अधीक्षक विजय ढूल के दिशा निर्देश पर अवैध कच्ची शराब और शराब माफियाओं का धरपकड़ अभियान चल रहा है। साथ ही हर रोज शराब माफियाओं को गिरफ्तार भी किया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी अभी भी कुछ शराब माफिया धड़ल्ले से शराब का काला कारोबार चलाने में जुटे हुए हैं, जिसका जीता जागता सबूत जब देखने को मिला तब लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया के मझगई चौकी क्षेत्र में अत्याधिक मात्रा में कच्ची शराब पीकर गाड़ी चला रहे दो युवकों ने एक कार में जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि दोनों बाइक सवार गंभीर रूप से घायल हो गए। ग्रामीणों द्वारा जिसकी सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन फानन में एम्बुलेंस की सहायता से दोनों युवकों को पलिया सीएचसी भिजवाया। वहीं दोनों युवकों के पास अवैध कच्ची शराब के पैकेट भी बरामद है। बताया जा रहा है कि लवकुश पुत्र सियाराम व इंद्र पुत्र दौलत राम निवासी मजगई चौकी क्षेत्र के ग्राम भगवंत नगर गुलरा निघासन कोतवाली क्षेत्र के गांव मुरगाहा गए हुए थे। वहीं देर शाम वापस आते वक्त उन्होंने कच्ची शराब का अत्यधिक सेवन कर लिया था, जिसके चलते उन्होंने मजगई पहुंचकर अपनी बाइक से एक फोर व्हीलर गाड़ी में टक्कर मार दी, जिससे वो दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। ग्रामीणों द्वारा सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे चौकी इंचार्ज उग्रसेन व डायल 112 के सिपाहियों ने दोनों घायलों को 108 नंबर पर कॉल कर एम्बुलेंस की सहायता से पलिया से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेज दिया। वहीं दोनों युवकों के पास से काफी मात्रा में कच्ची शराब के पाउच भी बरामद हुए हैं, जिसे पुलिस ने कब्जे में ले लिया है। लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।